नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का JHARKHAND NEWS Live में। आप सभी का बता दें, आप सभी का रिजल्ट डेट घोषित कर दिया गया है। तो आप सभी का रिजल्ट जो है मैट्रिक इंटर का रिजल्ट कब आएगा, किस दिन आने वाला है, इसका तिथि जारी किया गया है, पूरी जानकारी इस वीडियो में देंगे। वीडियो को अंत तक देखिएगा। तो इसमें दो बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। तो पहली बड़ी अपडेट है मूल्यांकन रेट को लेकर और दूसरी बड़ी है अपडेट है जो कि रिजल्ट डेट को लेकर। तो रिजल्ट कितने तारीख को जारी होने वाला है, तो इसका ऑफिशियल अनाउंसमेंट कर दिया गया है। झारखंड एकेडमिक काउंसिल जेक के सचिव महीप कुमार सिन्हा ने इसका अपडेट दिया है। तो पूरी जानकारी इस वीडियो में देने वाले, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के भी पास शेयर कर दें ताकि उन्हें भी पता चल सके कि आप सभी का रिजल्ट किस दिन आने वाला है। और एक बात बता दें, अगर वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें। वीडियो बनाने का हमारा एक ही मकसद, एक ही उद्देश्य होता है आप सभी का लाइक पाना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं देर ना करते हुए। तो देखिए यहाँ पे देखिए, मूल्यांकन रेट को लेकर जेक ने कोई नोटिफिकेशन नहीं किया है जारी। कहा प्रतिदिन सत्तर कॉपी मूल्यांकन की भी कोई बाध्यता नहीं है। तो शिक्षकों को बेवजह भ्रम में रखा गया है। और देखिए यहाँ पे रिजल्ट डेट भी दिया गया है। तो देखिए झारखंड एकेडमिक काउंसिल जेक के सचिव महीप कुमार सिन्हा ने मूल्यांकन सेंटर का निरीक्षण किया। बीएसएस बालिका उच्च विद्यालय पहुंचे, इंटरमीडिएट की कॉपी का चल रहा मूल्यांकन का अवलोकन किया। निरीक्षण के बाद पत्रकारों से बातचीत की। सिन्हा ने कहा, मूल्यांकन रेट को लेकर शिक्षकों में बेवजह भ्रम है। मूल्यांकन रेट से संबंधित झारखंड एकेडमिक काउंसिल की ओर से कोई भी नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया है। प्रतिदिन सत्तर कॉपी मूल्यांकन भी कोई बाध्यता नहीं है। हाई कोर्ट का देखिए आप यहाँ पे रिजल्ट देख पा रहे होंगे, रिजल्ट का भी अपडेट दिया गया है। देखिए थोड़ा जूम कर दिए हैं। देखिए हाई कोर्ट ने निर्देश दिया है कि हर हाल में दस जून से पहले रिजल्ट प्रकाशित करना है। देखिए रिजल्ट जो है दस जून से पहले प्रकाशित करना है। हाई कोर्ट का आदेश है कि आप सभी रिजल्ट जल्द से जल्द प्रकाशित करें, लिहाजा शिक्षकों को इस पर विशेष ध्यान देना होगा। तो आप सभी को बता दें, जितना जल्दी कॉपी चेक होगा उतना जल्दी आप सभी का रिजल्ट जारी कर देना है। तो हाई कोर्ट का आदेश है कि आप सभी का रिजल्ट दस जून से पहले जारी कर दिया जाएगा। तो रिजल्ट चेक करने के लिए वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पर लिंक दिया हुआ है, वहां से जाकर चेक करते रहिए। तो आज के लिए इतने ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।